हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी गार्डनिंग में व्यस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज हम coleus plant की केयर के बारे में बात करेंगे, यानी कि मार्च अप्रैल में कोलियस क्यों सूख जाता है। गर्मियों का तो हम सबको पता है कि कोलियस एक विंटर सीजन ग्रोइंग प्लांट है, लेकिन ये मार्च अप्रैल में भी क्यों सूखने लग जाता है, बर्न होने लगती है इसकी लीव्स। तो आज हम उसी टॉपिक पर बात करेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन और पर प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुँच सके और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। तो देखिए फ्रेंड, ये मेरे जो coleus plant मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मदर प्लांट है। इन्हीं में से मैंने जितने भी अपने गार्डन में coleus plant ग्रो किए हैं या कटिंग्स ग्रो करी हैं, वो सभी इन्हीं प्लांट से ली हुई है। मैंने कोई अलग अलग परचेज नहीं किए हैं, एक ही प्लांट से मैंने बहुत सारे प्लांट बनाए हैं। और फ्रेंड्स, यकीन मानिए, ये जो आपको बुशी प्लांट दिख रहा है, ये मेरी मेरी ही मेहनत का फल है और मुझे काफ़ी खुशी हो रही है कि इस तरीके के प्लांट मैं ग्रो कर पा रही हूँ जैसे नर्सरी वाले ग्रो कर पाते हैं। नर्सरी वाले प्लांट को घना और बुशी किस तरीके से बनाते हैं वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ, मैंने इस प्लांट को खुद से घना और बुशी बनाया है अपनी मेहनत से। और यहाँ से जो मैंने कटिंग्स ली थी ना, देखिए उनकी स्टेम्स अब सूखने लगी है। कोलियस एक ऐसा प्लांट है जो अगर ऊपर से कट कर देंगे ना तो नीचे से रीग्रो होता है, बहुत जल्दी बूस्ट करता है। और स्प्रिंग सीजन तो इसका बहुत ही बेस्ट सीजन है, ये बहुत जल्दी जल्दी ग्रो करता है इसमें। और सिर्फ एक महीने में ही ये प्लांट देखिए कितना बड़ा हो गया है, कितना बुशी हो गया है। तो जितनी भी डेड ब्रांचेस हैं वो आपको निकाल देनी है सबसे पहले। और फ्रेंड्स, मार्च और अप्रैल का महीना ऐसा होता है जहां coleus plant किसी किसी गार्डनर के लिए ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है कि पत्तियां बर्न होने लगती हैं और प्लांट अपने आप सूखने लगता है, उनकी स्टेम्स ही सूखने लगती है तो पत्तियां अपने आप ही सूख जाती हैं। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जितने भी ऊपर ये फ्लावर्स आ रहे हैं ना फ्रेंड, इन फ्लावर्स को आपको प्लग कर लेना है। अगर आप ये फ्लावर्स प्लग नहीं करेंगे तो वो जो ब्रांच है वो परिपक्व हो जाएगी, यानी कि पक जाएगी। और फिर जब कोई प्लांट की स्टेम पक जाती है तो वो अपने आप ही ब्राउन होके और ड्राई होके गिर जाती है। तो ऑब्वियसली ये एक रीज़न हो सकता है कि प्लांट मर क्यों रहा है या सूख क्यों रहा है। तो, तो ये सारे फ्लावर्स आपको हटा देने हैं इस प्लांट में से, चाहे ये किसी भी तरीके के coleus plant में हो, आपको दोनों में से जितने भी फ्लावर्स आते हैं वो सारे प्लग कर लेने हैं। हमें इसकी लीव्स से मतलब है, हमें फ्लावर्स से मतलब नहीं है, और ना ही हमें सीड पॉड बनाने हैं। सीड पॉड्स भी हमें ज़रूरी नहीं है, हम सीड्स से इस प्लांट को ग्रो नहीं करना चाहते हैं। जब ये कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है तो हम इस प्लांट को सीड्स नहीं बनवाने हैं। तो फ्रेंड्स, जितने भी फ्लावर्स हैं इसके ऊपर वो सारे आपको हटा लेने हैं। दूसरी बात ये है कि इतना घना मैंने कैसे बनाया है, तो फ्रेंड्स कोई टफ वाला काम नहीं है। जैसे जैसे आप मदर प्लांट में से कटिंग लेते जाएंगे वैसे वैसे ये प्लांट बुशी होता जाएगा। यहाँ पर देखिए मदर प्लांट से मैंने एक ये प्लांटर रेडी किया है और कितना घना और बुशी हो चुका है, आपको पॉट भी नहीं दिखाई दे रहा होगा। काफ़ी बुशी ये प्लांट हो चुका है और बहुत ही बढ़िया वैरायटी का है। आठ इंच के गमले में लगे हैं दोनों प्लांट और इसकी प्राइस 100 टू 150 रुपीज़ का नर्सरी में हो सकता है हो सकता है 200 रुपीज़ तक भी मिले। अगर हाँ आप जो पॉली बैग्स होते हैं उनमें अगर कोलियस लेकर के आ रहे हैं तो वो ज़रूर आपको twenty rupees, fifteen rupees, ten rupees, twenty five rupees, लेकिन इतने बड़े प्लांट आपको महंगे ही मिलेंगे। देखिए यहाँ पर मेरा मॉन्स्टेरा का प्लांट लगा है, इसमें मैंने कटिंग ऐसे ही लगा दी थी क्योंकि बहुत सारी कटिंग मैंने काट ली थी और मैं फेंकना नहीं चाहती थी, तो मैंने सोचा लगा के देखते हैं चलेगी तो ठीक है वरना नहीं। देखिए यहाँ पर भी चल गई है और ये जो बीच में अलग कलर का कोलियस दिख रहा है ना, बिल्कुल अलग कलर का नहीं है, ये इस यही वेराइटी है ये पिंक वाले की। लेकिन क्या होता है ना कि कभी किसी को धूप कम और छाँव ज़्यादा मिल जाती है, धूप ज़्यादा और छाँव कम होने की वजह से कलर चेंज हो जाता है। तो ये पिंक वाला जो और ब्राउन वाला कोलियस है, काफ़ी कलर मैंने इसके देख लिए हैं, बहुत कलर चेंज करता है ये। आप जैसे इसको रखेंगे ये वैसा कलर प्रोड्यूस करेगा। बिल्कुल अंधेरे में रख देंगे तो ये डार्क ब्राउन हो जाएगा और धूप में रखेंगे तो पिंक कलर के साथ ये ग्रीन कलर भी प्रोड्यूस करता है, या धूप में यानी कि सेमी शेड एरिया में। एक ये मैंने पाँच इंच के गमले में दो कटिंग लगाई थी और ये भी काफ़ी अच्छे से चल गई है, यानी कि इसकी छोटी से छोटी कटिंग भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाती है। बस अब मुझे ग्रीन कलर के कोलियस की कटिंग करनी है, तो अगर आपने भी अभी कोलियस की कटिंग नहीं लगाई है तो लगा लीजिए और जो फ्लावर्स है वो प्लग कर लीजिए फ्रेंड्स। और अब आपको कोलियस को सनलाइट से बचाना होगा। अगर आपको इसकी पत्तियों को ब्राउन करने से रोकना है या इसकी जो ब्रांचेस हैं और प्लांट को सूखने से पहले, उसको मरने से पहले अगर आपको बचाना है तो इसे बिल्कुल शेड एरिया में रख दीजिए जहां पर सिर्फ इसे इनडायरेक्ट सनलाइट मिलती रहे, यानी कि ब्राइट लाइट जिसे कहते हैं। और इसे आपको बिल्कुल भी धूप नहीं लगने देनी है। मई और जून की धूप तो बिल्कुल भी मत लगने दीजिएगा। और बारिश में भी थोड़ा बारिश के पानी से इसको बचा के रखिएगा, ज़्यादा वाटरिंग भी इसके लिए हानिकारक है। तो जब आप शेड एरिया में रखेंगे तो वाटरिंग पर भी ध्यान दीजिएगा कि शेड एरिया में प्लांट को कम पानी की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन जब समर में जब ज़्यादा हिट होता है तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इसके पॉट की जो मिट्टी है वो ना ज़्यादा ड्राई हो और ना ज़्यादा स्वागी हो, यानी कि ना ज़्यादा पिलपिली मिट्टी भी नहीं होनी चाहिए और एकदम सूखना भी नहीं चाहिए मिट्टी। जब आपको ऊपर एक इंच सूखी लगे, एक इंच नीचे गीला लगे मिट्टी में, तो अब आप उसमें पानी ऐड कर दीजिए। तो समर में और मानसून में दोनों की केयर मैं आपको बता चुकी हूँ यहाँ पर, और क्यों सूख जाता है कोलियस ये भी बता चुकी हूँ। तो फ्लावर्स प्लग कीजिए और उसको शेड एरिया में रखिए, थोड़ी सी केयर मांगेगा वाटरिंग पर, बस और कुछ नहीं। इन तीन चीज़ों का ध्यान रखिए। fertilizer अभी दे के रख दीजिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।
आप इसमें पूरे मानसून और पूरे समर में fertilizer नहीं भी देंगे ना तो भी इजीली सर्वाइव करता रहेगा, आसानी से चलता रहेगा। पेस्ट अटैक इसके ऊपर होता नहीं है तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, आसानी से ये ग्रो होता रहेगा। इससे रिलेटेड अगर आपको मुझसे और भी कोई जानकारी चाहिए और भी कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं आप, तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी मैं अपने गार्डन से और प्लांट से रिलेटेड जो भी फ़ोटोज़ वीडियोज़ होते हैं अपलोड करती हूँ, तो आप वहाँ भी चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन और पर प्रेस कीजिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।